दिसंबर 2019 में पूरे विश्व के अंदर कोरोना महामारी का प्रकोप फैला, जिसका एक व्यापक प्रभाव अर्थव्यवस्था के ऊपर पड़ा। 22 मार्च 2020 को हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा जनता कर्फ्यू की अपील की गई, जिसके परिणाम स्वरूप जनता कर्फ्यू सफल रहा, लेकिन उसके तुरंत बाद पूरे देश भर में लॉकडाउन लगा दिया गया। एक लॉकडाउन का फेज रहा, उसके बाद अनलॉक का फेज आया, लेकिन इस एक लंबे समय में एक ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो गई जहां अर्थव्यवस्था अपने पैरों पर खड़े होने के लिए जूझ रही है। जीडीपी के अंदर गिरावट आई, 23% का डिक्लाइन आया। जीडीपी के अंदर यह गिरावट देश के अंदर वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन में गिरावट को प्रदर्शित करती है। इस परिस्थिति में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जनता से ये प्रार्थना की कि जो भी लोग उनकी चाहे कंपनी में काम करते हों, घरों में काम करते हों, उन लोगों का वेतन ना रोका जाए। इस अपील का प्रभाव हुआ और पब्लिक ने, जनता ने जितना वो दान कर सकती थी, डोनेट कर सकती थी, उतना किया और सभी लोगों ने एक दूसरे को सपोर्ट भी किया। इसी क्रम में राष्ट्रपति ने दो अध्यादेश जारी किए। उन अध्यादेशों के द्वारा सांसदों और मंत्रियों के वेतन और भत्तों में कटौती करने का प्रावधान किया गया। पहला अध्यादेश था मंत्रियों के वेतन और भत्ता संशोधन अध्यादेश 2020। पहला अध्यादेश क्या था? मंत्रियों के वेतन और भत्ता संशोधन अध्यादेश 2020। दूसरा अध्यादेश क्या था? संसद सदस्यों का वेतन, भत्ते और पेंशन संशोधन अध्यादेश 2020। दो अध्यादेश जारी हुए। एक अध्यादेश तो मंत्रियों के वेतन और भत्तों में कटौती कर रहा था, दूसरा अध्यादेश सांसदों के वेतन और भत्तों में कटौती कर रहा था। अब हम बात करते हैं पहले अध्यादेश की। पहला अध्यादेश क्या है? संसद सदस्यों का वेतन, भत्ते और पेंशन संशोधन अध्यादेश 2020। अध्यादेश जारी कौन करता है? अध्यादेश राष्ट्रपति जारी करते हैं। अध्यादेश कौन जारी करता है? राष्ट्रपति। किसकी सलाह पर करते हैं? मंत्री परिषद की सलाह पर करते हैं। और इस मंत्री परिषद की अध्यक्षता कौन करते हैं? प्रधानमंत्री। तो ये अध्यादेश जारी किया राष्ट्रपति ने।
जारी करने की तिथि क्या थी? जारी करने की तिथि थी 7 अप्रैल 2020। इसको प्रख्यापित भी बोलते हैं, प्रोमिलगेटेड, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि यह अध्यादेश राष्ट्रपति ने प्रख्यापित किया। किस तिथि में किया? 7 अप्रैल 2020 में किया। इस अध्यादेश के उद्देश्य क्या थे? इस अध्यादेश का जो पहला उद्देश्य था वो था उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ चौवन के अधिनियम में संशोधन करना। अब ये उन्नीस सौ चौवन का अधिनियम क्या है? इस अधिनियम का नाम है संसद सदस्यों के वेतन भत्ते एवं पेंशन अधिनियम उन्नीस सौ चौवन। पूरा नाम क्या है इसका? संसद सदस्यों के वेतन भत्ते एवं पेंशन अधिनियम उन्नीस सौ चौवन। ये जो अधिनियम है, इस अधिनियम के द्वारा संसद सदस्यों का वेतन भत्ता और पेंशन निर्धारित होता है। क्या निर्धारित होता है? संसद सदस्यों का वेतन भत्ता और पेंशन निर्धारित होता है। तो इस अध्यादेश का उद्देश्य इस अधिनियम में संशोधन करना था। दूसरा, सांसदों के मूल वेतन में 30% की कटौती करना। यानी कि हमने कहा संशोधन करना, तो संशोधन करके करना क्या था? संशोधन करके ये 30% की कटौती करना था। संशोधन करके क्या करना था? 30% की कटौती करना था। अब यहां एक बात और समझ लेते हैं, वो क्या है कि संसद जब भी कानून बनाती है तो वो एक ढांचा बनाती है और उस ढांचे के थ्रू, उस ढांचे के अंतर्गत केंद्र सरकार या जो भी सरकार होगी उसको कुछ शक्तियां दे देगी और उन शक्तियों के द्वारा केंद्र सरकार समय-समय पर कुछ नियम बनाएगी, कुछ नियमों को अधिसूचित करेगी, नोटिफाइड रूल्स, रूल्स नोटिफाई करेगी। तो समय-समय पर कुछ नियमों को अधिसूचित करती है। तो कर क्या रहे हैं, भारत सरकार उन्नीस सौ चौवन का जो कानून था, यानी कि उन्नीस सौ चौवन का जो अधिनियम है, उसके अंतर्गत कुछ जो अधिसूचित नियम थे उनके अंदर भी संशोधन कर रही है। भारत सरकार उन्नीस सौ चौवन के अधिनियम के अंतर्गत जो कुछ अधिसूचित नियम थे उन नियमों में भी संशोधन कर रही है। और ये क्या संशोधन है कि सांसदों को कुछ जो भत्ते मिलते हैं उनमें एक साल की कटौती का प्रावधान है। सांसदों को जो कुछ भत्ते मिलते हैं उनमें एक साल के लिए कटौती का प्रावधान है। अब वो कौन-कौन से भत्ते हैं? पहला भत्ता है निर्वाचन क्षेत्र भत्ता, दूसरा है कार्यालयी भत्ता। क्या-क्या भत्ते हैं? निर्वाचन क्षेत्र भत्ता और दूसरा है कार्यालयी भत्ता। इन भत्तों में कटौती करने का प्रावधान कर रहे हैं। अगला जो अध्यादेश है वो है मंत्रियों के वेतन और भत्ता संशोधन अध्यादेश 2020। इस अध्यादेश को 9 अप्रैल 2020 को राष्ट्रपति द्वारा जारी किया गया। इस अध्यादेश के उद्देश्य क्या थे? पहला उद्देश्य था मंत्रियों का वेतन और भत्ता अधिनियम उन्नीस सौ बावन में संशोधन करना। पहला उद्देश्य क्या था? मंत्रियों का वेतन और भत्ता अधिनियम उन्नीस सौ बावन में संशोधन करना और मंत्रियों के सत्कार भत्ते में 30% की कटौती करना। इस संशोधन के द्वारा क्या किया गया? सत्कार भत्ते में 30% की कटौती कर दी गई। अब ये जो कटौती है ये एक वर्ष के लिए लागू रहेगी और 1 अप्रैल 2020 से प्रभावी होगी। कितने टाइम के लिए लागू रहेगी? एक वर्ष के लिए लागू रहेगी और 1 अप्रैल 2020 से प्रभावी होगी। अब अगर हम बात करें इन कटौतियों का कारण क्या है, क्यों ये कटौती की गई, तो कोविड 19 महामारी से लड़ने के लिए साथ साथ इसके कारण जो आर्थिक समस्याएं उत्पन्न हुई हैं उनसे लड़ने के लिए केंद्र सरकार को वित्तीय संसाधनों की आवश्यकता है। तो उन वित्तीय संसाधनों में ये कुछ योगदान देंगे, यानी कि जो कटौती की गई है यहां से जो पैसा बचेगा उस पैसे को कोविड 19 महामारी से लड़ने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। तो ये वित्तीय संसाधन उपलब्ध कराएगी। क्या उपलब्ध कराएगी? वित्तीय संसाधन उपलब्ध कराएगी। इसको करेक्ट कर लेना, संसाधन। अब बात करते हैं संविधान का वो कौन सा अनुच्छेद है जिसके द्वारा संसद के सदस्यों का वेतन और भत्ता निर्धारित होता है। संविधान का अनुच्छेद 106 संसद के सदस्यों के वेतन और भत्ते को बताता है कि कौन यह निर्धारित करेगा। तो अनुच्छेद 106 के अनुसार संसद समय समय पर विधि द्वारा यह निर्धारित करेगी कि सांसदों का वेतन और भत्ता क्या होगा। तो मोटे मोटे तौर पर अगर हम समझें तो सदस्यों का यानी कि सांसदों का वेतन कौन निर्धारित कर रहा है? संसद निर्धारित कर रही है। कौन निर्धारित कर रहा है? संसद। यानी कि सांसद खुद ही अपना वेतन और भत्ता निर्धारित कर रहे हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि यहां सीधे सीधे तौर पर हितों के टकराव का एक मामला बनता है। क्यों बनता है? क्योंकि सांसद खुद ही अपनी जो वेतन है और जो भत्ता है उसको निर्धारित कर रहे हैं। अगर हम बात करें तो 2018 तक संसद खुद ही समय समय पर सांसदों का वेतन निर्धारित करती थी।
लेकिन 2018 में 2018 में वित्त अधिनियम यानी कि फाइनेंस एक्ट पास करके संसद ने सांसदों के वेतन का निर्धारण का जो प्रक्रिया थी उसको चेंज कर दिया। ये क्या कर दिया गया कि जो सांसदों का वेतन है, इनके भत्ते और जो इनकी पेंशन है, इसमें हर पांच साल में वृद्धि होगी। इसमें कैसी वृद्धि होगी? हर पांच साल में वृद्धि होगी। और इसका आधार क्या बनेगा? आधार बनेगा आयकर अधिनियम 1961। क्या बनेगा? आयकर अधिनियम 1961 में दिए गए लागत मुद्रा स्फीति सूचकांक। ध्यान से समझना, 2018 तक सांसदों का जो वेतन था, भत्ते थे, उनकी पेंशन जो भी थी, वो सब किसके द्वारा डिसाइड होती थी? कौन निर्धारित करता था? संसद खुद निर्धारित करती थी। 2018 में एक वित्त अधिनियम के जरिए सांसदों का जो पेंशन है, जो भत्ते हैं, वो निर्धारण करने का जो प्रक्रिया थी उसमें संशोधन कर दिया गया। इसके बाद सांसदों का जो वेतन होगा, भत्ते होंगे या जो पेंशन होगी, ये हर पांच साल में बढ़ेंगे, ये हर पांच साल में इसमें वृद्धि की जाएगी। ध्यान से समझना, पांच साल में वृद्धि की जाएगी। लेकिन इस वृद्धि का आधार क्या बनेगा? इस वृद्धि का आधार बनेगा लागत मुद्रास्फीति सूचकांक। क्या बनेगा? लागत मुद्रास्फीति सूचकांक। और ये लागत मुद्रास्फीति सूचकांक कहां मिलेगा? ये मिलेगा आयकर अधिनियम 1961 में। कहां मिलेगा? आयकर अधिनियम 1961 में। अगर हम बात करें तो 1985 में संसद ने कानून पारित करके कुछ शक्तियां केंद्र सरकार को दे दी थी। कुछ शक्तियां किसको दे दी थी? केंद्र सरकार को सौंप दी थी। इन शक्तियों का इस्तेमाल करके केंद्र सरकार कुछ निश्चित भत्तों को निर्धारित और संशोधित कर सकती थी। ध्यान समझना, 1985 में संसद ने कानून पारित करके कुछ शक्तियां केंद्र सरकार को सौंप दी थी। इन शक्तियों के द्वारा केंद्र सरकार कुछ निश्चित भत्तों को निर्धारित और संशोधित कर सकती थी। किसके भत्ते थे ये? ये थे सांसदों के भत्ते। किसके भत्ते थे? सांसदों के भत्ते। उसमें कौन-कौन से भत्ते हैं? तो आते हैं निर्वाचन क्षेत्र भत्ता, कार्यालयी भत्ता और आवासीय भत्ता। कौन-कौन से भत्ते हैं? निर्वाचन क्षेत्र, कार्यालयी, आवासीय भत्ता। तो अभी हमने देखा कि भारत के अंदर अब मुद्रा स्फीति, मुद्रा स्फीति के हिसाब से सांसदों की जो वेतन है वो निर्धारित की जाएगी, सांसदों का वेतन निर्धारित किया जाएगा।
तो भारत में किस हिसाब से चलेगा? लागत मुद्रास्फीति सूचकांक के हिसाब से चलेगा। किसके हिसाब से चलेगा? लागत मुद्रास्फीति सूचकांक के हिसाब से चलेगा और हर पांच वर्ष में चलेगा। कनाडा के अंदर भी मुद्रास्फीति के हिसाब से ही वेतन निर्धारित होता है, लेकिन यहां पिछले वर्ष के औसत उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, एवरेज कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, औसत उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर निर्धारित होता है और यह हर वर्ष होता है। कैसा होता है? हर वर्ष। ठीक है, तो भारत में पांच वर्ष में, कनाडा में हर वर्ष। भारत का जो बेस बनेगा वो लागत मुद्रास्फीति सूचकांक बनेगा, कनाडा का कौन सा बनेगा? औसत उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। अब कुछ ऐसे भी देश हैं जहां एक स्वतंत्र संस्था होती है, स्वतंत्र अथॉरिटी होती है, जिसके द्वारा वेतन निर्धारित होता है। इन देशों के जो उदाहरण हैं वो है United Kingdom, Australia, New Zealand. Australia के बाद एग्जाम्पल है न्यूजीलैंड। ठीक है, कुछ ऐसे भी देश हैं जहां प्रशासनिक कर्मचारियों के वेतन के अनुसार सांसदों का वेतन निर्धारित होता है। इसका उदाहरण है फ्रांस। इसका उदाहरण कौन सा देश है? फ्रांस। अब अगर हम बात करें ये जो कटौती की गई है इससे लाभ क्या होगा? इससे लगभग चौवन करोड़ रुपए, कितने रुपए? चौवन करोड़ रुपए की बचत होगी। लेकिन केंद्र सरकार ने जो 20 लाख करोड़ रुपए का विशेष आर्थिक पैकेज, विशेष आर्थिक पैकेज इसकी जो घोषणा की थी, इसकी तुलना अगर हम करें तो इसकी तुलना में ये चौवन करोड़ रुपए शून्य दशमलव शून्य शून्य एक, zero point zero zero one percent से भी कम है। तो ऐसा नहीं है कि इसका कोई खास लाभ होने वाला है, लेकिन प्रतीकात्मक तौर पे चूंकि सांसदों की जो वेतन है, सांसदों का जो वेतन है उसमें एक कटौती की गई है, तो प्रतीकात्मक तौर पर ये दिखाता है कि हाँ भाई सांसदों का भी वेतन काटा गया है और ये एक महामारी का दौर है, ये एक अर्थव्यवस्था के लिए चुनौती का दौर है। अब यहां हम बात करें प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों के हिसाब से, तो प्रारंभिक परीक्षा में सीधे सीधे राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों से संबंधित क्वेश्चन बन जाता है। राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों से संबंधित क्वेश्चन बन जाता है, प्रश्न बन जाता है। तो ये होता है अनुच्छेद 123। अनुच्छेद 123 क्या कहता है? जब संसद के दोनों सदनों में से या कोई एक सदन, दोनों सदन या फिर कोई एक सदन सत्र में न हो, किसमें ना हो? सत्र में न हो, और राष्ट्रपति को ऐसी परिस्थितियां लगती हैं कि कानून बनाना आवश्यक है, तब राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। ठीक है, तो संसद का अगर विश्रांति काल चल रहा है, कैसा काल? विश्रांति काल, तब राष्ट्रपति के पास अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्तियां होती हैं, अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्तियां होती हैं या अध्यादेश जारी करने की शक्तियां होती हैं। हमने शुरू में ही देखा था कि दो अध्यादेश राष्ट्रपति ने जारी किए थे। उन अध्यादेशों की जो वैधता है, उन अध्यादेशों की जो वैधता है वो एक निश्चित समय के लिए होती है। अगर इन अध्यादेशों के प्रावधानों को स्थायी करना है तो एक विधेयक ला करके संसद में पास कराना होगा। तो ध्यान समझो, मंत्रियों के वेतन और भत्ता संशोधन अध्यादेश 2020, यह है अस्थायी। ये क्या है? अस्थायी। इसका प्रभाव उतना ही है जितना किसी कानून का होता है। संसद के बनाए गए किसी कानून का जितना प्रभाव होगा उतना ही प्रभाव इस अध्यादेश का भी है। लेकिन अंतर कहां है? अंतर है समयावधि में। ये अस्थायी है, संसद का बनाया गया कानून स्थायी होता है। तो ये जो अध्यादेश है, इस अध्यादेश की जगह एक विधेयक विधेयक ला करके संसद से पास करा लेंगे और फिर इस अध्यादेश के जो प्रावधान थे वो क्या हो जाएंगे? स्थायी हो जाएंगे। तो मंत्रियों के वेतन और भत्ता संशोधन विधेयक 2020 को संसद में लाया गया। संसद में इसको राज्यसभा में पेश किया गया 14 सितंबर में। राज्यसभा से पारित हुआ 18 सितंबर को, लोकसभा से पारित हुआ 20 सितंबर को, राष्ट्रपति ने अपनी अनुमति दी 23 सितंबर को। और ये विधेयक ने उन्नीस सौ बावन का जो एक्ट था, उन्नीस सौ बावन का जो अधिनियम था, उसके अंदर संशोधन कर दिया। तो इस तरीके से एक अध्यादेश संसद के द्वारा पारित होने पर स्थायी हो जाता है। तो जो हमारा अगला अध्यादेश था वो था संसद सदस्यों का वेतन भत्ते और पेंशन संशोधन अध्यादेश 2020। इसमें भी वही प्रक्रिया चलेगी। अध्यादेश की जगह एक विधेयक लाया जाएगा। विधेयक लोकसभा में प्रस्तावित किया गया, पेश किया गया कब? 14 सितंबर को। पारित कब हुआ यहां से? 15 सितंबर। राज्यसभा से कब पारित हुआ? 18 सितंबर। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अपनी अनुमति कब दे दी? 24 सितंबर में अपनी अनुमति दे दी।
और इसके द्वारा उन्नीस सौ चौवन का जो अधिनियम था उसमें सांसदों के वेतन में जो हमने कटौती करनी थी वो प्रावधान स्थायी हो गए। लेकिन ये कब तक के लिए प्रभावी रहेंगे? ये रहेंगे केवल एक साल के लिए प्रभावी। कितने समय के लिए प्रभावी होंगे? एक साल के लिए। तो यहां हमने क्या-क्या देखा, वो कौन-कौन से अध्यादेश थे जो राष्ट्रपति ने जारी किए, उनके जारी होने के बाद वो अस्थायी थे, एक समय के बाद उनका प्रभाव खत्म हो जाता, विधेयक ला करके उनको स्थायी कर दिया गया। उन्नीस सौ चौवन के अधिनियम और उन्नीस सौ बावन के अधिनियम में संशोधन किए गए और ये जो भी प्रावधान थे ये एक साल के लिए रहेंगे, यानी कि जो कटौती होगी वो एक साल के लिए रहेगी।